मेरा नाम है SYED Rayan MOULA और मैं कक्षा दो में पढ़ता हूँ और मेरा स्कूल का नाम है Kvs Birbhum. और आज मैं आप लोगों को एक story सुनाने वाला हूँ हिंदी का, और जिस इसका नाम है भालू ने खेली फुटबॉल। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दियों का मौसम था, सुबह का वक्त, चारों ओर कोहरा ही कोहरा। एक शेर का बच्चा सिमट कर गोल मट, गोल मटोल बना जामुन के पेड़ के नीचे सोया हुआ था। इस इधर भालू साहब सैर पर निकल तो आए थे, लेकिन पछता रहे थे। तभी उनकी नज़र जामुन के पेड़ के नीचे पड़ी। आंखें आंखें फैलाई, अक्ल दौड़ाई, आहा फुटबॉल, सोचा चलो इससे खेलकर कुछ गर्मी हासिल की जाए। आओ देखा ना ताओ, भालू जी भालू जी ने उछाल दिया शेर के बच्चे को। हड़बड़ी में शेर का बच्चा दहाड़ा और फिर पेड़ की एक डाल पकड़ ली, मगर मगर डाल टूट गई। भालू साहब जल्दी ही मामला समझ गए, लेकिन पछताए। लेकिन अगले ही पल दौड़ के फुर्ती से अपना दो अपने दोनों हाथ बढ़ाए, शेर के बच्चे को लपक लिया। आ, अरे ये क्या, शेर का बच्चा फिर से उछालने के लिए कह रहा था। एक बार फिर भालू दादा ने उछ, उछा उछाला, दो बार, तीन बार, फिर बार बार यही होने लगा। शेर के बच्चे को उछलने में बड़ा मज़ा आ रहा था, आम, लेकिन भालू थक के परेशान हो गया था। ओह, किस आफत में आ फंसा। बारहवीं बार उछालते ही से भालू ने घर की ओर दौड़ लगाई और वहां से गायब हो गया। अब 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 की बार शेर का बच्चा धड़ाम से जमीन पर आ गया, डा, डाल भी टूट गई। तब भी तभी माली वहाँ आ आ आ गया। शेर के और शेर के बच्चे पर पर, पर बरस पड़ा, डाल तोड़ दी पेड़ की, लाओ हजानत। शेर के बच्चे ने शेर के बच्चे ने कहा, जरा ठीक तो हो लूं। मा, माली ने कहा, ठीक है, मैं अभी आता हूँ। माली के वहाँ से जाते ही शेर का बच्चा भी नौ दो ग्यारह हो गया हो लिया। उस, उसने सोचा जान बची तो लाखों पाए। Thank you. Video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसा वीडियो मैं लाते रहूँगा।